हरियाना में लोक सभाज चुनाओ के लिए नमंकन परिकरिया 29 अप्रैल शेश शुरू हो रही है इसके लिए बीजिपी और कॉंग्रिस के पृतियाश्यू की तैयारिया लगभग पोरी हो चुकी है गुरुग्राम से भाजपा के उमीद्वार राओं इंदजीत अकीली ऐसे उमीद्वार ही जो 29 अप्रैल को नमंकन पत्र भरेंगी हरियाना भाजपा के परिभारी विपलव देव नमंकन के समी उनके साथ मोजूद रहेंगे महीं सीम नायप सिंग सैनी एक मही को अमबाला से कैंडिडेट बंतो कटारिया का नमंकन करवाएंगे जबकि दो माई को भाजपा परिभारी विपलव देव भीवानी महिंद्रगड के उमीद्वार चोधी धरम बीर सिंग का नमंकन दाखिल करने के दुरान उनके साथ रहेंगे इसी तरह से दो माई को कुरुक्षेतर से भाजपा उमीद्वार नवीन जिंदल अपना नमंकन करेंगे मुखे मंत्री नायप सिंग सैनी उनके साथ मोजूद हो रहेंगे इसी दिन हिसार के उमीद्वार चोधी रंजी चिंग चुटाला अपना नमंकन दाखिल करेंगे पुरु मुखे मंत्री मनुहर लाल उनके साथ होंगे तीन मै को सोनी पत के उमीद्वार मोहनलाल बडोली रोहतक के उमीद्वार डोक्टर अर्विन शर्मा नमंकन पत्र भरेंगे मोहनलाल और डोक्टर अर्विन शर्मा के साथ मुखे मंत्री नायप सिंग सैनी मोजूद रहेंगे चार मई को सिर्षा के उमिद्वार डॉक्टर अशोक तवर का नामंकन विपलव देव करवाएंगे जबकि पाँच मई को कोई भी नामंकन नहीं होगा इसी तरह से 6 मई को फरीदाबाद के भाजपा उमिद्वार किशिन पाल गुजर का नामंकर विपलव देव कराने जाएंगी करनाल के भाजपा उमिद्वार एवंपरो सियम मनोहर लाल लोक सभा सीट के लिए तथा करनाल पिधान सभा सीट के लिए मुखे मंती नायप सिंग सैनी अपने अपने नमंकर पत्र दाखिल करेंगी मई हर्याणा कॉंग्रेस के मीडिया विभाग के प्रमोक चांद वीर हुड़ा ने बताया कि एक मई को सोनी पत के उमिद्वार सत्पाल ब्रह्माचारी और कनाल के उमिद्वार दिव्यांशु बुद्धी राजा अपने अपने नमंकर पत्र दाखिल करेंगी दो मई को अमबाला के उमिद्वार चोधी वरुण मुलारा नमंकर करेंगे तीन को भीवानी महेंदरगड के उमिद्वार राओदान सिंग का नमंकर हुगा जबकि चार को रोहता के उमिद्वार दिपेंदर सिंग हुड़ा का नमंकर दाखिल हुगा 6 मई को हिस्सार में जय प्रकाश नमंकल ताखिर करेंगे गुरुग्राम वा सिर्सा के बारे में प्रदेश अध्यक्ष ने अभी तक कोई भी जानकारी नहीं दी है तो इस बार का चुनाव बहुत ही दिल्चस्प होने वाला है अपील रहेगे इस वीडियो को आप शेयर जरू करें वह से पानिपत के लिए ब्यूरो रुपोर्ट हरियाना में लोक सभाज चुनाव के लिए नमंकन परिकरिया 29 अप्रायाश ये शुरू हो रही है इसके लिए बीजिपी और कॉंग्रिस के पृतियाशियो की तयारिया लगभग पोली हो चुकी है गुरुग्राम से भाजपा के उमीदवार राओं इंदजीत अकीली ऐसे उमीदवार हैं जो 29 अप्रायल को नमंकन पत्र भरेंगी हरियान भाजपा के प्रभारी विपलव देव नमंकन के समय उनके साथ मोजूद रहेंगे मही सीम नायप सिन सैनी एक मई को अमबाला से केंडिडेट बंतो कटार्य का नमंकन करवाएंगे जबकि दो माई को भाजपा परभारी विपलब देव भीवानी महिंदरगड के उम्मीदवार चोधी धरम बीर सिंग का नमंकन दाखिल करने के दुरान उनके साथ रहेंगे इसी तरह से दो माई को कुरुक्षेतर से भाजपा उम्मीदवार नवीन जिंदल अपना नमंकन करेंगे मुखे मंत्री नायप सिंग सैनी उनके साथ मोजूद हो रहेंगे इसी दिन हिसार के उम्मीदवार चोधी रनजी चिंग चोटवार अपना नमंकन दाखिल करेंगे पुरू मुखे मंती मनुहर लाल उनके साथ होंगे तीन मैं को सोनी पत के उम्मिद्वार मोहनलाल बडोली रोहतक के उम्मिद्वार डोक्टर अर्विन शर्मा नमंकन पत्र भरेंगे मोहनलाल और डोक्टर अर्विन शर्मा के साथ मुख्य मंति नायप सिंग सैनी मोजूद रहेंगे चार मई को सिरसा के उमिद्वार डॉक्टर अशोक तवर का नामंकन विपलव देव करवाएंगे जबकि पाँच मई को कोई भी नामंकन नहीं होगा इसी तरह से 6 मई को फरीदाबाद के भाजपा उम्मिद्वार किशिन पाल गुजर का नामंकर विपलवदेव कराने जाएंगी करनाल के भाजपा उम्मिद्वार एवंपरो सियम मनोहर लाल लोक सभा सीट के लिए तथा करनाल पिधान सभा सीट के लिए मुखे मंती नायप सिंग सैनी अपने अपने नमंकर पत्र दाखिल करेंगी मई हर्याना कॉंग्रेस के मीडिया विभाग के प्रमोक चांद वीर हुड़ा ने बताया कि एक मई को सोनी पत के उमिद्वार सत्पाल ब्रह्माचारी और कनाल के उमिद्वार दिव्यांशु बुद्धी राजा अपने अपने नमंकर पत्र दाखिल करेंगी दो मई को अमबाला के उमिद्वार चोधी वरुण मुलारा नमंकर करेंगे तीन को भीवानी महेंदरगड के उमिद्वार राओदान सिंग का नमंकर हुगा जबकि चार को रोहता के उमिद्वार दिपेंदर सिंग हुड़ा का नमंकर दाखिल हुगा छे मई को हिस्सार में जय प्रकाश नमंकल ताखिर करेंगे गुरुग्राम वा सिर्षा के बारे में प्रदेश अध्यक्ष ने अभी तक कोई भी जानकारी नहीं दी है तो इस बार का चुनाव बेहती दिल्चस्प होने वाला है अपील रहेगी इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें वह से पानिपत के लिए ब्यूरो रुपोर्ट